हाँ, लास्ट टाइम हमने गुरू भिजानु जनन और भूर्ण कोश कैसे बनता है उसके बारे में पड़ा था तो एक बार भूर्ण कोश की सरचना पर मैं वापस आपका ध्यान चाहूंगा क्योंकि परिक्षा में बड़ा प्रश्ण बनता है कि ब्रूर्ण कोश की सरचना का सचित्र वनन कीजिए तो एक ब्रूर्ण कोश आठ केंद्र किय और साथ कोशी किय सरचना होती है ये हमने पूर्व में पड़ा था हम अब खास बात इसकी जो ये सायक कोशिका हैं और अंड कोशिका हैं यहां पर उंगली नुमा प्रवर्द जैसी एक सरचना पाई जाती है इसका खास रॉल है इसको कहते हैं तन्तु रूपी समुच्य इसको इंगलीश में कहते हैं फिलिफॉम एपरेटस चलिए यह तो हमने पढ़ा ही था यह क्या है अंड कोशिका जिसको इंगलीश में कहते हैं एगल सेल यह तो नों यह क्या है सिनर्जी जिसको साहे कोशिका कहते हैं अब यह इसका नाम है सेंट्रल सेल केंद्रीव कोशिका इसका एक और नाम है इसका नाम है प्राथमीक ब्रूण पोश मात्र कोशिका क्यों क्योंकि यही वो रचना है आगे पढ़ेंगे जिससे ब्रूण पोश का निर्मान होता है और यह जो तीनों कोशिका हैं इनको कहते हैं एंटी पोडल सेल या प्रती मुखी या इसको कभी-कभी किसी पुष्टक में प्रती व्यासान्त कोशिका नाम भी लिखा हुआ पाया जाता है अब यह जो सेवन सेल और एट नुकलियस वाली स्टेंडर्ड जो स्ट्रक्चर है इस प्रकार का भूण कोश है उसका खास नाम है इसका नाम है पॉलीगोनम प्रकार का भूण कोश तो हमने जो स्टेंडर्ड पड़ा है डाट इस पॉलीगोनम टाइप ऑव एम्ब्रियो सेक तो परिक्षा में कभी-कभी ऐसा शब्द भी आ जाता है कि पॉलीगोनम प्रकार के भूण कोश की सरचना का सचित्र वर्णन की जो आपको कंफ्यूज नहीं होना है यह साथ कोश की और आठ केंद्र की जो सरचना है उसी को हम कहते हैं पॉलीगोनम प्रकार का भूण कोश अब आगे बहुत सारे अलग अलग प्रकार है एलियम टाइप एंडी मियोन टाइप जिसमें केंद्रकों की संख्या अलग होती है तो इतना डीटेल हमारे सेलेबस में नहीं है फिर भी आपको कुछ पीडियेप फाइल में डाइग्राम के माध्यम से बेजूँगा आप समझ पाओगे अभी जब हमारा अगला टॉपिक है उस पर फोकस करते हैं और वो है नीशेचन फालिटी लाइजेशन आज का हमारा तो यह स्क्रीन शोट आपने पहले भी यह डाइग्राम बनाए था चलिए अब नीशेचन कैसे होता है उसके बारे में तो नीशेचन को समझने से पहले मैंने आपको पहले दिन एक डाइग्राम बनाए बताये था अगर आपको ध्यान हो थोड़ा सा मैं रिपीट कर देता हूं कि वर्तिकाग्र वर्तिका और अंडाशे अंडाशे में बना बीजांड और बीजांड में ये है ब्रूर कोश और उसमें हमारे ये है अंडल कोशी का तो सबसे पहली स्टेज आती है पॉलन ग्रेण परागकन परागकन उड़ता हुआ या कीटो के माध्यम से वर्तिकाग्र पर आता है और ये अंकुरित होता है जिसमें क्या होते हैं दो नर के इंद्रग तो पहले तो यहाँ वर्तिकाग्र की क्या भूमिका होती है नमबर एक वर्तिकाग्र परागण के अंकुरन के लिए नमी प्रदान करता है कुछ वर्तिकाग्र ऐसे होते हैं स्त्रावी वर्तिकाग्र जो शुगर है लिपीड है प्रोटीन है उनका स्त्रवन करते हैं ताकि पराग कन को पोशन भी मिल सके चलिए फिर बात करते हैं वर्तिका तो ये जो वर्तिका और वर्तिका है ये दो प्रकार की होती है द्वीवीश पत्री पादपो में ये ठोस होती है और विशेश प्रकार क तीशौ होते हैं बीच में जिनको कहते हैं ट्रांस्मिटिक टीशु कंड़कटिंग टीशू आपयं जबकि एग पतरी में क्या होता है पराग नलीका के लिए एक खुला स्थान होता है इस तर से इसको कहते आपन स्टाइल इसको कहते हैं सॉलिड स्टाइल बरी हुई और इसको कहते हैं ओपन ओपन होगी तो सीधा स्थान मिल जाएगा पराग नलिका को और अगर यह होगी तो कुछ रसाइन होके द्वारा इसको गहलाने की आवशक्ता होगी अब यहां पर एक खास बात क्या किसी भी जाती के पोधे के पूश्प के वर्तिका अगर पर किसी भी जाती का परागण आ गया तो अंकुरित होगा नहीं होगा यहीं पर एक शब्दा आता है इसको कहते हैं रिजेक्शन रिएक्शन अब क्योंकि यह हमारे सेलेबस में नहीं है लेकिन फिर भी मैं नीशे चन पड़ रहे हैं तो आपको जहनकारी देना आवशक समझता हूँ कि जब कोई भी परागण वर्तिकागर पर आता है तो पहचान होती है रासा इनी ग्रूप से पहचान वर्तिकागर के बारी सतह के प्रोटीन और परागण के बारी सतह के प्रोटीन एक दूसरे को पहचानते हैं क्या ये मेरी ही जाती का पराक्ण है? क्या नीम के पोदे के वर्तिकागर पर नीम का ही पराक्ण आया? आम का तो नहीं आया? समझ ले ना पाद? अगर वो अपनी ही जाती का है तो उसे अंकुरित होने दिया जाता है पराग नलिका बनती है और नीशेचन होता है और यदि वो अपनी जाती का नहीं हुआ तो उसे reject कर दिया जता है यानि पराग नलिका नहीं बनेगी बन भी गई तो उसके मार्ग को अवरुद्ध कर दिया जाएगा अंदर प्रवेश नहीं हो पाएगा मैं दर्वाजा खोल देता हूँ थोड़ी सी लाइट मुझे कम लग रही है हाँ तो यह जो शब्द है compatibility या rejection reaction इसको आपने बारवी में भी पढ़ा था उसके लिए हिंदी में शब्द था पराग स्त्रीकेसर संकर्षन ऐसा एक शब्द था पराग स्त्रीकेसर संकर्षन जिसमें जो स्त्रीकेसर है या वर्तिकाग्र है वो पहचान करती है पराग कन की चलिए तो यह तो एक आरंबिक स्टेज हुई कि पॉलन ग्रेन हमारा वर्तिका ग्रपर आ गया है कि वो वर्तिका से होते हुए बीजांड में प्रवेश कर गया है चलिए अब खास बात ध्यान दिजिए कि पराग नली कहां से प्रवेश करती है और कौन उसको प्रेरीत करता है ब्रून कोश्की और जाने के लिए तो यह जो अभिक्रिया है एक मनद लाइट आ गई वापस हाँ जो पराग नली है वो सर्वप्रथम तंतू रुपी समुच के नस्दिक प्रवेश करती है इन समुच्चों में कुछ ऐसे रसायन होते है जो पराग नली का को अपनी तरफ आकरशित करते है त्यानि पराग नली का सीधे यहां पर आती है फिर पराग नली का प्रवेश करती है इन सहयक कोशिकाओं से होते हुए किसी एक और जिसमें से होकर जानी है वो पहले से ही वो सहयक कोशिका नश्ट होने लगती है ताकि इससे भी कुछ ऐसे रसायन निकले हैं जो क्या कर सके हैं जो पराग नलीका को अपनी तरफ आकरशित कर सके हैं चलिए अब पराग नलीका आ चुकी है अब खास बात यहां कि पराग न लिका कहां कहीं से भी आती है लेकिन उसका प्रवेश जो है वो हमेशा यहीं से होता आगे हम पढ़ांगे मज्ज से भी प्रवेश करती है उसके कुछ नाम है टेक्निकल टर्म उसको हम आगे पढ़ेंगे लेकिन अभी कि ये पराग नलिका अंदर प्रवेश कर चुकी है अब हमने पढ़ा था कि इस पराग नलिका में क्या है दो नर केंद्रग दो नर युगमक है तो ये दोनो नर युगमक पराग नलिका से मुक्त कर दिये जाते हैं अब इसमें से एक नर केंद्रग तो जाके मिलता है अंड कोशिका से जिससे बन जाता है युगमन अज जाइगोट और दूसरा नर केंद्रग मिलता है केंद्रिय कोशिका से जिससे एक त्री केंद्रग की रचना बनती है जिसको कहते हैं ब्रूर कोश मात्र कोशिका तो यहां पर दो गठनाए हो रही है ध्यान देना नमबर एक हम कहेंगे प्रथम नर केंद्रग प्लस अंड कोशिका इन दोनों के मिलने से क्या बना युग्मन अज जिसको इंगलिश में क्या कहते है जाइगोड और ये जो अभिक्रिया है इसको कहते है युग्मक सनलयन और निशे चा निशी को कहते है नर और मादा युग्मक के सनलयन को ये जो पहली अभिक्रिया है वो युग्मक सनलयन की है जिसको कहते है गेमेटिक फ्यूजन अब दूसरी जो अभी करिया है उसका नाम है त्री सनलायन अब त्री सनलायन जिसको इंग्लिश में कहते हैं ट्रीपल फ्यूजन अब ट्रीपल फ्यूजन क्यों कहते हैं क्यों कि यहां तीन केंद्रक मिलते हैं द्वीतिय नरकेंद्रक या नर्युगमक आप इसे केंद्रक कहें या प्लस केंद्रिय इसको कभी-कभी दुरुविय कोशिका भी कहते हैं केंद्रिय कोशिका और इससे क्या बनता है ब्रून पोश या इससे अभी जो बनता है बाद में ब्रून पोश बनता है प्राथमिक ब्रून पोश मात्र कोशिका एंडोस्पर्म प्राइमरी एंडोस्पर्म मदर सेल अब ध्यान देना ये भी संलयन है ये भी संलयन है फ्यूजन है ये भी निशेचन है और ये भी निशेचन है इसका मतलब यहां निशेचन की गटना दो बार होती है और इसी गटना को कहते हैं द्वी निशेचन डबल फर्टिलाइजेशन इंपोडेंट तो द्वी निशेचन या डबल फर्टिलाइजेशन क्या है एक बार यूगमक संलयन और दूसरी बार त्री संलयन डबल फर्टिलाइजेशन इसकी खोज की थी SG नवाश्चिन नाम के वेग्यानिक थे उन्होंने खोज की थी फ्रिटिल एरिया में की थी कभी-कभी ये भी पूछा जाता है SG नवाश्चिन उन्होंने इसकी खोज की तो परीक्षा में अक्सर डबल फर्टिलाइजेशन पे प्रशन बनता ही है ये मोस्ट इंपोर्टेंट है बड़ा प्रशन बनता है इसको गंबिरता से लेना चलिए अब कुछ खास बात कि इस द्वी निश्यचन का महत्व क्या है क्या महत्व है समझना देखिए यहां तो बन गया यूगमन अज ये दोनों मिल गए और बन गया ब्रूण ये तीनों के अंदरक मिल जाएंगे और बन गयेगा ब्रूण पोश तो आगे क्या होता है कि ये जो ब्रूण है वो लंबा होकर इसमें दस जाता है और इस ब्रूण पोश से इस ब्रूण को पोशन मिलता है बन गया ताकि इसको पोशन मिलता रहे दूसरा यह त्री केंद्र की है तो जो त्री केंद्र की उत्तक है उसमें पोशन की मात्रा ज्यादा होती है जीम्नोस्पर्म में ऐसा नहीं होता जीम्नोस्पर्म में ब्रून पोश या एंडोस्पर्म नमबर एक निशेचन से पहले बनता है नमबर दो यह हैपलोईड होता है ट्रिपलोईड नहीं होता है यह ट्रिपलोईड एंडोस्पर्म त्री गुणित है जबकि जीम्नोस्पर्म में एक गुनित है तो उसमें पोशक की महत्रा भी कम होती है दूसरा निशेचन से पहले ही बन गया तो मानलो निशेचन नहीं हुआ ब्रून नहीं बना तो यह उत्तक बेकार जाएगा ब्रून पोश या एंडोस्पर्म बेकार जाएगा क्योंकि अब किसी को पोशन मिलेगा नहीं इसे लिए एंग्योस्पर्म में दूई निशेचन का विकास हुआ दोना प्रक्रिया साथ साथ होती है ब्रून भी बनता है पोशन भी मिलता है और ट्रिपलोई एंडोस्पर्म बनता है तो उसमें पोशक की मात्रा भी ज्यादा होती है तो कभी कबार परिक्षा में इसा प्रश्ण भी बनता है कि दूई निशेचन का महत्व बताईए तो भी आपको ये विंदू ध्यान में होना चाहिए चलिए अब आगे कुछ पॉइंट से निशेचन से संबंदित उसको हम अगले वीडियो में देखेंगे हाँ ये कुछ टेखनिकल टर्म जो है कि पराग नलिका ब्रून पोश में कहां से प्रवेश करती है तो तीन प्रकार हैं हिंदी में कहते हैं नीभागिय बीजान्द वारिय और मद्ध्य प्रवेश इसको मैं समझा देता हूं मांनों ये ब्रून कोश है स्वरी ब्रून कोश ये अंड कोशी का और ये प्रती मुख्य कोशी का तो तीन कंडिशन है बीजान्द वारिय प्रवेश यदि पराग नलिका बीजान्द वार से प्रवेश करती है तो उसको कहते हैं बीजान्द वारिय प्रवेश इसको इंगल कोशिका तो उसको कहते हैं कैल जो गेमि यानि निभाग से प्रवेश करती है तो उसको कहते हैं कैलेजो गेमि और एक तीसरी अवस्था है कि यदि पराग नली का मध्य से प्रवेश करे तो उसको कहते हैं मीजो गेमिग इसको कहते हैं केलेजो गेमिग ठीक है तो ये तीन प्रकार है लेकिन एक बात ज्यान रखना कहीं से भी पराग नली का जाए वो अल्टिमेटली प्रवेश तो कहां से करेगी अंड कोशिका वाले या सायक कोशिका वाले मार्ग से ही अंदर प्रवेश करेगी और वहां जाकर ये फटेगी दो नर्युगमक बाहार आएंगे और ये आगे वाली प्रक्रिया संपन होगी चले